तो दोस्तो हाल ही में भारत के जम्मू कस्मीर में लिथियम का एक बहुत बड़ा भंडार हात लगा था लिथियम का यह भंडार इतना बड़ा है कि भारत आने वारत के लिए एक बहुत बुरी खबर है अब दरसल दोस्तो इरान में भी लिथियम का एक बहुत बड़ा भंडार खोजा गया है इरान में मिला लिथियम के भंडार भारत में मिले लिथियम के भंडार से लगबग दोगुना बड़ा है कहां तो यह भी जा रहा है, इरान में मिला लिथीयम का भंधार, दुनिया का सबसे बड़ा लिथियम भंधार है। इरान की लिथियम भंधार में लगभग 85,0,0 टन लिथियम है, जोकि एक बहुत बड़ा आकड़ा है। दरसल दोस्तों लिथियम एक धातू होता है और इस धातू का इस्तिमार मुबाइल फोन की बैटरी, लेपटाप की बैटरी और इलेक्ट्रिक वाहनों की बैटरी समेथ कई तरह की बैटरियों बनाने में इस्तिमाल किया जाता है। बैटरियों के अलामा एरो इस्पेस सेक्टर में भी इसका काफी यादा डिमांड है और लिथियम के इनी सब डिमांड के वज़े से इसे हुआइट गोल्ड भी कहा जाता है लिथियम की कमी और इलेक्ट्रिक वाहनों की भारी मांग के कारण पिछले साल इनके दाम आसमान लगाये हैं उस वज़े से इरान अपने तेल को दुनिया को नहीं बेच पाता लेकिन अब लिथियम का भंडार मिलने के वज़े से हो सकता है कि यहां से इरान की किसमत पलड याए अब बहुत साइब लोगों के मन में यह सवाल होगा कि जब अमेरिका ने कच्चे तेल को ल हो सकते हैं जब उन्हें बनाने वाले कमपनियों पास परियाद लिथियम हो इसमें जुमें समस्या है वह यह है इलेक्रिव वाहन बनाने वाले कमपनी तो अमेरिका की है लेकिन अमेरिका के पास लिथियम कोई भंडार नहीं है और वहीं दूसरी तरफ अमेरिका जो कुछ रुपई किलो आलू खरीदो और फिर उसका चिप्स बनाकर उसे एक हजार में बेचो खैर दुनिया में जितना जादा लिथियम का भंडार मिलता रहेगा इनके कीमत में उतने ही गिरावट आती रहेगी ज्यादा ज्यादा लिथियम का भंडार मिलने के विए से उन देशों क जो अनुमार लगाया है उसके हिसाब से तो यही कहा जा रहा है कि हर साल लिथियम के सप्लाई दुनिया में 34 फीजदी बढ़ती रहेगी इस हिसाब से देखा जाए तो एक समय ऐसा आएगा जब लिथियम का दाम एकदम कम हो जाएगा लिथियम का दाम कम हो जाएंगे और जो गरीब लोग है वो भी इसे पर्चेस कर सकते हैं तो मिला जुलाकर कहने का मतलब यही है इससे देश को फायदा होगा या नहीं यह तो बाद में देखा जाएगा लेकिन इससे जनता को फायदा होगा यह तो अभी से कंफर्म हो गया है खेर दोस्तों आपने कभी इलेक् च्वारे चाल को अबस्वाइब करें